शहर के एतियासिक धरोगर रामाला तालाप के पानी में नाइट्रोजन और फास्पुरस के बढ़ जाने से पानी का रंग हरा हो चुका है इस पर हमारी एक विशेश रिपोर्ट पिशले तीन चार दिनों से सिर्फ जिले में नहीं अपितू उरे राज्य भर में चर्चा का विशेश बना गड़ चांदूर का अमल नाला जिसका संपूर्ण जल हरा हो गया इस सम्मन्द में जानकारी लगबख सभी प्रचार प्रसार माध्यम दोरा दी गई हमारी सी टीवी नियूज हर कदम खबर की और ने भी मौके पर जाकर हर सीजी से जनता को रुबरू किया और इसके लिए उन्होंने भूजल वेग्यानिक खगोल शासरी डक्टर सुरेश चोपने से भी बाच्चित की और अभी अमल्लाला का विशय हर अखबार चैनल की सुर्किया बना हुआ है अब ये विशय चली रहा है कि सी टीवी नियूज के प्रतिनिरी राजु अलोने की निगाहें हमरे जिले के एक और एतियासिक धरवर रावला तलाप की ओर गई जिसका भी पानी पूरी तरह से हरा दिखाई दे रहा है और ये तलाप एक प्रका से प्रतुशी धोकर इसका असर मश्लियों पर भी पढ़ रहा है बहुत सारी मश्लियां मृत पाई जा रही है और आज ये तलाप बहुत से लोगों का आज विका का साधन बना हुआ है अब सामाजिक संगटन की लोग इसे साब सफाई के लिए आगे आ रहे है और इस सम्मन में मंसे के मंदी प्रोडे ने सीटी विनीव से बाचित की अगर जिल्डा प्राशसंशन आने वाले दिनों में अगर कड़क करवाई नहीं करती है तो महरास्ट और निर्मान से ना चंद्रोपर जिल्ला कलेटर ओपिस में जिल्ला प्रशाशन के आफिस में पानी फेक आंदोलन करेगी इतनी चेता होनी मनसित दवारा देता हूँ प्रशाशन के साथ ही जनता का भी सायोग अपिक शिता है हमारी एतियासिक धरवर को बचाने के लिए साप सुतरा रखने के लिए